नमस्कार दोस्तो मैं रुपेश कुमार और आप देख रहे हैं बोल बूल बूल दोस्तो आज फिर और एक इंट्रोस्टिंग वीडियो लेकर मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूँ आज मैं आपको वैक्यूम इंटरॉप्टर को केसे चेक करते हैं उसके बारे में पुरा में डिटेल में समझाओंगा दोस्तो ये देख रहे हैं आप वैक्यूम इंटरॉप्टर हम इसको भी वैक्यूम बोटल भी बोलते हैं तो ये बोटल को केसे चेक करते हैं केसे हमको पता तक जरूर देखें और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइम करें वीडियो को सेयर करें और आपको पुछना है तो आप मुझे कॉमेंट करके भी पूछ सकते हैं दोस्तों चलिए दोस्तों सुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों वैक्यूम सर्कीट ब्रेक हैं उसके अंदर कंटाइम हो रहा है कि नहीं हम इसको नहीं दे सकते और उसका अंडर जो भैक्यूम रहता है ओव भी तोस्त नहीं जांज कर सकते हैं तो इसलिए जांज करने का प्रोसीजर क्या है कैसे मालूम करेंगे कि ये जो बैक्यूम बॉटल है ये सही काम कर रहा है पुरा सही है कुछ भी लिखेज विगरा नहीं तो कैसे हम चेक करते हैं दोस्तो कॉषक you straight कर सकते पहला तो है कंटक्ट और खेक कर सकते हैं कि ने उसको पिजिकली देखके चेक पहला वाला है दोस्तों ब्यक्योँम दिखा हुआ है कि यह देखें दोस्तों white color वाला आपको दिखाए दे रहा है जैसे पॉंश किया गया है white color दिखाए दे रहा है तो इसी को आप देखके अंदाजार लगा सकते हैं कि आपका यह vacuum interrupter सही है कि नहीं, तो केसे पता करेंगे दोस्तों, पहले दोस्तों क्या करेंगे, हम इसको close कर देंगे, मानवाली हम इसको close कर देंगे, जैसे ही हम इसको close करेंगे, तो हमको यह हमेशा दिखना चाहिए, देखिए दोस्तों, अभी हमने इसको close किये, तो close करने का time हमको यह पूरी तरह से दिखाई देना चाहिए यह मार्किंग अगर से दिखाई दे रहा है इसका मतलब है कि आपका वैक्यूम बटल वेयर नहीं हुआ है वेयर क्यों होता है ज्यादा तर फॉल्ट की बज़े से वेयर हो जाता है क्लोज कंडिशन में बाहर से दिखाई दे रहा है मतलब यह सही है तो दोस्तों सेकेंड पॉइंट दोस्तों वैक्यूम का प्रेसर हम केसे चेक करेंगे वैक्यूम का प्रेसर हम दो तरीके से चेक कर सकते हैं एक तो हो इलेक्ट्रिकाली दूसरा बाला है मेकानिकाली दोस्तों तो दोस्तों केसे हम इसको इलेक्ट्रिकली चेक करेंगे, इलेक्ट्रिकली चेक करने के लिए हम इसे high voltage SC supply देना पड़ेगा, open condition में, vacuum circuit open condition में high voltage SC supply देना पड़ेगा, अगर इसका ग्यास का pressure low रहा होगा, सही pressure maintain नहीं किया होगा, तो ये 10 सेकेंड भी उसी voltage को hold नहीं कर पाए दोस्तों, तो दोस्तों एसे ही हम पता करेंगे, high voltage test करके हम पता कर सकते हैं, कि ये जो vacuum interruptor रहे, उसका pressure सही है कि नहीं है, लेकिन दोस्तों high voltage test करने के लिए हमको high voltage kit की जरुरत पड़ेगा, तो working field में high voltage kit हमेशा मुझूद नहीं रहता है, तो हम और एक method से ये test कर सकते हैं दोस्तों, तो दोस्तों, तो दोस्तों, जैसे ही हम इसको खोलेंगे, ये तुरंत close position में चला जाएगा, जो vacuum contact है, तुरंत close position में चला जाएगा, जो vacuum interruptor रहे जाएगा, चला जाएगा, और third step में हम फिर उसको open position में force करके हम इसको open position में लाएगे, तो कैसे लाते हैं दोस्तों, देखिए दोस्तों, अभी हमने इसका coupler and liver दोनों को खोल दे आएगे दोस्तों, खोल के अभी हम इसको देखिए, जैसे ही हमने खोला, ये तुरंत close position में चला गया, बैक्यूम का pressure की बज़े से जैसे ही हम इसको खोलेंगे, ये तुरंत automatic close position में चला जाएगा, तो close और open के बीच में जो gap रहता है, उससे हमें measure करना है, बस यही काम हमें करना है दोस्तों, अभी ये automatic close position में चला गया है, तो यानि हम इसको खींच के, downward खींच के, हम इसको open position म में लाने की कोशिज करेंगे, तो उसके लिए ये बस ये instrument की जरूरत होता है, उसे खींचने के लिए बस पकड़ के उसे खींचने के लिए instrument लगया जाता है, देखिए दोस्तों, अभी vacuum interruptor close position में है, अभी हम इसको downward खींचेगे, यानि ये कितना movement कर रहा है, इसको बस measurement करन है, तो दोस्तों, manufacturing का जो तय लिमिट होता है, यानि open and close के बीच में ये vacuum bottle कितना movement करेगा, उसका एक तय लिमिट होता है, तो यहाँ पे हम जो ये measurement कर रहे हैं, ये उसका 18 mm का gap रहता है, दोस्तों, close and open के बीच में 18 mm का gap, तो आप जहाँ पे जिस breaker, जिस भी मेंका breaker का इस्त measurement सही है कि नहीं, अगर ये measurement आपका सही नहीं दिखा रहा है, तो आप मान लिजी कि आपका vacuum bottle का gas का pressure लीकी हो गया है, आपको vacuum bottle को replace करना पड़ेगा, तो ये छोटा सा trick से आप ये कर सकते हैं, दोस्तों, आसानी से आपना working field में आप ये काम कर सकते हैं, vacuum bottle का vacuum pressure measure कर सकते हैं, प्रेशर सही मेंटन हो रहा है कि नहीं, आपको से चेक कर सकते हैं, दोस्तों, ये सेम procedure को तीनों vacuum bottle के साथ आप repeat करें, दोस्तों, तीनों का measurement ले ले, तीनों का measurement अगर सही आ रहा है, तो आप मान लिजे कि आपका vacuum pressure सही मेंटन कर रहा है, अगर आप कुछ गड़बड़ी प मैंने जैसे समझाया, कोई आपको नहीं समझाएगा दोस्तों, कि इन्डस्ट्री में दोस्तों, सिखाने वाला कोई नहीं होता है, हम हर कोई चाहता है कि आप से कुछ सिख्या चला जाए, सिखाने वाला बहुत कम लोग रहते हैं इन्डस्ट्री में, तो आपको ये technical knowledge और स चेक करेंगे, vacuum का pressure हमारा maintenance के हिसाब से कब हम इसको चेक करना पड़ेगा, तो दोस्तों आपका जो vacuum circuit breaker रहता है, वहाँ पे एक counter लगा वाता है, उसी counter से आप पता करते हैं कि कितना बार vacuum circuit breaker को open close किया गया है दोस्तों, तो उसी counter का reading जब 10,000 बार उसको हो जाए, यानि आप आपने जब 10,000 बार उसको close open कर लिया है, तो उस समय आपको ये चेक करना है, उसका internal pressure को उस समय आपको चेक करना है, फिर अगला बार जब भी 15,000 बार close open operation हो जाए, तो उस समय और एक बार आपको चेक करना है, तो चेकिंग के दोरान जैसे मैंने बोला था है कि अगर आपक पड़े की वैक्यूम का pressure कम हो रहा है, वैक्यूम इंटरप्ट का pressure कम हो रहा है, तो तुरंत आपको replace का दना है दोस्तों, तो आशा करते हैं दोस्तों, वीडियो आपको आच्छा लागा होगा, तो मेरे साथ आन्तितक रहने के लिए आपका बहुत बहुत सुक्रिया, अगले वीडियो का